Hello everyone, welcome to our channel Education Hotspot. तो आपके कल के एग्जाम के लिए हम लोग MSOE4 के इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं। MSOE4 के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में ऑलरेडी प्लेलिस्ट में बहुत सारे टॉपिक्स अवेलेबल हैं, अब तक आप लोगों ने वो सब देख लिए होंगे। Now this is the next topic, that is concentric zone model. कुछ ऑडियोज भी टेलीग्राम पे मैंने शेयर करी है कुछ टॉपिक की, जिसको आप आसानी से बना के लिख सकते हो अगर आपको एक आइडिया और फ्रेमवर्क मिल जाएगा। अभी रात तक अगर आप लोग जगे हैं तो हम लोग कुछ और ऑडियो फॉर्मेट में डिस्कशन कर लेंगे। This is the topic of concentric zone model. Please bear with the voice, there is some problem, cold issue है तो वॉइस के साथ थोड़ा सा बियर करना पड़ेगा आप लोगों को। CONCENTRIC ZONE MODEL की हम लोग बात करें तो this theory is given by EW Burgess. ठीक है, अर्बन सेटलमेंट में अलग अलग थ्योरी है जिसमें आपका CONCENTRIC ZONE MODEL है, सिंबॉलिक है, एक्सप्लॉइटेटिव है। एक्सप्लॉइटेटिव पे ऑलरेडी मैंने जो क्वेश्चंस प्लेलिस्ट में आपने देखे होंगे वहां पे एक्सप्लॉइटेटिव मॉडल एक्सप्लेन है। यहाँ पे हम बात करें किसकी, CONCENTRIC ZONE MODEL की। This is again the very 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 important topic from your examination point of view. Proper explain करके इतना इनफ कंटेंट मैंने दिया है कि 20 मार्क्स का आएगा तो आप इतना लिख के एक अच्छा मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। तो ये थ्योरी जो थी वो EW Burgess ने, एक अमेरिकन अर्बन सोशोलॉजिस्ट थे, 1925 में दी थी। किस बेसिस पे इन्होंने जो थी अमेरिकन सिटीज पे स्टडी करी थी, जिसमें से मेनली शिकागो पे इन्होंने कुछ स्टडी करी, उसके बेसिस पे उन्होंने ये थ्योरी जो थी वो फ्रेम करी थी। He gives this theory to explain the structure and the growth of city, कि किस तरीके से एक सिटी डिवाइडेड है और किस तरीके से एक सिटी की ग्रोथ हो रही है over the period of time, वो इवॉल्व कर रही है। अब ये जो कंसेप्ट था ये पब्लिश हुआ था the growth of the city and introduction to the research project. ये एक चैप्टर था एक बुक में जिसका नाम था the city. The city book का नाम था, जिसका नाम क्या था, the growth of the city and introduction to research project. ये बुक इन्होंने 1925 में आर ई पार्क के साथ मिलकर लिखी थी, जिस बुक में इन्होंने अपने इस मॉडल को एक्सप्लेन किया। It assume the relationship between socio economic status of household, मतलब कोई इंसान कितना कमा रहा है, उसका इकोनॉमिक स्टेटस क्या है, and the distance from CBD, उसका सीबीडी यानी सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट से, एक जो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट में आता है, उसका वहां से कितना क्या है कनेक्शन है, क्या लिंक है। सीबीडी अभी पढ़ेंगे, अभी जोन्स बताऊंगी तो उसमें सीबीडी देखेंगे क्या होता है। अब जो सिटी सीबीडी से जितना फार्दर है, जितना दूर है, जितना फार अवे है, वो सिटी में वहां पे क्वालिटी हाउसिंग की बेटर होगी आपको, लेकिन उसका जो आपको ट्रैवलिंग टाइम है, अब हम कहते हैं ना कि हमें Delhi NCR, for example if you are taking the example, हमें अपनी कंट्री, सॉरी, हमें अपने स्टेट के एनसीआर एरिया में रहना है, आउटस्कर्ट्स एरिया में रहना है, what ever be your place, जो भी आपका एरिया है, तो आउटस्कर्ट में क्या होगा, खुले एरिया मिलेंगे, खेत खलियान मिल जाएंगे, एरिया बड़ा मिल जाएगा, उस रेट पे अच्छा कुछ चीजें मिल जाएंगी, बेटर एनवायरमेंट, पॉपुलेशन, जो पोल्यूशन है वो कंटेंट कम मिलेगा। ठीक है, वही मेन सिटी में आप जाओगे तो ओवर कंजस्टेड, भाग दौड़, पोल्यूशन, ये सब चीजें बहुत ज्यादा होती है। लेकिन वहीं अगर आप मेन सिटी में रहते हो तो ट्रैवलिंग जो कम्यूटिंग टाइम है वो कम लगता है, वहीं दूर रहते हो तो कम्यूटिंग टाइम ज्यादा लगता है। तो if you want कि आपको बेटर एनवायरमेंट और ये सब चीजें मिले तो आपको वो जो कम्यूटिंग टाइम है, आने जाने का जो टाइम है, उतनी कॉस्ट जो है वो बियर करनी पड़ती है इसमें। क्लियर? अब इन्होंने आगे क्या बोला, Burgess views that as cities expand outward, जैसे जैसे सिटी आउटवर्ड मतलब एरिया बढ़ता जा रहा है, लोग बढ़ रहे हैं, पॉपुलेशन, तो आप एनसीआर में भी चीजें क्रिएट करते जा रहे हो, इस तरीके से आउटस्कर्ट में भी चीजें बनाते जा रहे हो, तो the interaction among people and their economic, social and political organisation also create radical expansion. अब ये चीजें भी बढ़ती हैं, लोगों का इंटरेक्शन बढ़ेगा, पॉलिटिकली कंट्रोल करने के लिए चीजें चाहिए, सोशल ऑर्गेनाइजेशन ज्यादा बढ़ेगा वहां पे, अर्निंग फैसिलिटी वहां पे और भी चीजें जो है वो इंट्रोड्यूस हो जाएंगी। तो ये सब चीजें भी हमें देखने को मिलेंगी और इससे ही कुछ CONCENTRIC ZONE क्रिएट होते हैं, जिनको किसने, बर्गस ने CONCENTRIC ZONE का नाम दिया है। इन्होंने क्या बोला कि अर्बन जोन में क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है, पॉपुलेशन बढ़ रही है तो रिसोर्सेज कम हो रहे हैं, डिमांड एंड सप्लाई मीटअप नहीं कर पा रहे हैं, तो रिसोर्सेज की स्कैरसिटी हो रही है, रिसोर्सेज की कमी हो रही है। तो the scarce urban resources led to the competition between the group, इससे कॉम्पिटिशन होता है। एंड अब आगे जो इनका मॉडल था ये किस पे बेस्ड था, this is based on the concept of invasion and succession. इस पे ऑलरेडी वीडियो है। वैसे इन्वेजन का मतलब क्या है, ये प्रोसेस है जिसमें आपकी जो कंटिन्यूअल एक्सपेंशन हो रहा है इनर जोन का इनटू आउटर जोन, एक अंदर इंटरनल एरिया है वो बाहर की तरफ आउटवर्ड्स बढ़ते जा रहे हैं due to natural aggression of the migrant into the city, क्योंकि बाहर से लोग सिटी में रहने आ रहे हैं। अब अंदर मेन सिटी में इतनी स्पेस तो है नहीं, क्या करोगे, इतने स्लम क्रिएट हो गए, ओवर कंजस्टेड एरिया हो गया, बहुत घर बना दिए हमने, फिर भी नहीं पूरी कर पा रहे हम लोग डिमांड, तो हमने बाहर की तरफ पे भी रेजिडेंशियल एरिया उनको चीजों को रहने के लिए प्लेस बनानी स्टार्ट कर दी। तो दिस इज द थिंग। आपने देखा गुड़गांव, नोएडा, अगर हम दिल्ली एनसीआर की बात करें, क्या पहले इतने स्टैब्लिश थे? आप लोगों से सुनते होंगे खाली पड़े रहते थे, खंडर पड़ा रहता था, कुछ भी नहीं था। यहाँ धीरे धीरे बनने स्टार्ट हुए हैं और अभी भी और भी बहुत सी चीजें बन रही हैं। क्यों? क्योंकि लोग आ रहे हैं, आपकी पॉपुलेशन जो है वो बढ़ रही है, तो हमें उनको एक हाउसिंग फैसिलिटी, एक प्रॉपर प्लेस जो है टू लिव इन वो प्रोवाइड कराना पड़ेगा। ये चीज है। अब नेक्स्ट सक्सेशन की बात करें तो इट ऑकर्स जब एक एरिया, जो प्रॉपर आपका एरिया है वो डोमिनेट हो जाता है किसी पर्टिकुलर एक्टिविटी से। This is the concept of invasion succession. इसको डिटेल में जानना है तो आप वो प्रॉपर इन्वेजन सक्सेशन वाली वीडियो देख चुके होंगे, आई होप। नहीं देखी है तो उसको देख लेना, लेकिन यहाँ पे इसको एक्सप्लेन करना है क्योंकि ये मॉडल इन दोनों कंसेप्ट पे बेस्ड था। उसके बाद हम बात करेंगे इस मॉडल को बर्गस ने फाइव CONCENTRIC ZONE में डिवाइड करा, जिसमें पहले था आपका सीबीडी, कमर्शियल सेंटर या central business district, zone of transition, working class residence, residential zone and commuter zone. अभी एक एक करके थोड़ी थोड़ी बात करेंगे इनके बारे में। इस तरीके से आप डायग्राम बना सकते हो। दिस इज द लूप यानी CBD, then second one is your zone of transition, third one is working class, then residential zone and then the last is commuter zone. इस तरीके से आप डायग्राम ये बना सकते हो। सर्कल बनाने में कितना टाइम लगना है तो ये प्रेजेंट करोगे। Then comes the concept of CBD. CBD जो है वो ऐसे एरिया, क्योंकि आप नाम सुन रहे हो बिजनेस बिजनेस बिजनेस, तो CBD is totally commercial, commercial place थे, नॉन रेजिडेंशियल। यहाँ पे बहुत ज्यादा घर देखने को नहीं मिलते हैं, यहाँ पे लोग काम कर रहे हैं, यहाँ पे बहुत सारे आपके हेड ऑफिस, हेडक्वार्टर्स वगैरह होते हैं अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन के, वो आपको देखने को मिलते हैं। बहुत ज्यादा जो टेरिटरी है मेजरली नॉन रेजिडेंशियल होते हैं, बहुत ज़्यादा घर यहाँ पे होते नहीं है। मोस्ट ऑफ द टेरिटरी जो होती है वो लोकेटेड टर्शरी जो एम्प्लॉयमेंट है वो यहाँ पे देखने को मिलती है। अर्बन ट्रांसपोर्ट जो है, अर्बन ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर जो है यहाँ पे कन्वर्ट्स होता है। अब देखो कैसे, एग्जाम्पल ले लो, जैसे दिल्ली में सीपी हो गया आपका, ठीक है, बैंगलोर में आपका एमजी रोड हो गया, न्यूयॉर्क की बात करें तो मैनहट्टन हो गया। तो दीज आर द प्लेसेस जो कि क्या है, जो सीबीडी में काउंट किए जाते हैं। अब इंडिया जैसी जगह की बात करें तो इंडिया में तो बहुत ज़्यादा सीबीडीज होते हैं, एक पर्टिकुलर जगह में भी बहुत सारे सीबीडीज होते हैं। दैट्स वाई इंडिया के लिए ये मॉडल उतना फिट नहीं बैठता है। अभी हम ड्रॉबैक्स पढ़ेंगे मॉडल की, देन वी विल डिस्कस। फिर zone of transition, next zone of transition मतलब फैक्ट्री जोन और वर्किंग क्लास जोन के बीच का ये एक area, that is the zone of transition. ये एक एरिया है जहाँ पे लैंड का पैटर्न जो है चेंज हो जाता है। यहाँ पे आप फैक्ट्री प्रोडक्शन से हटके आप रहने के लिए आप उसको यूज करने की बात करते हो। यहाँ पे पुराने हाउस, लो इनकम ग्रुप के लोग रहेंगे, गलियां थोड़ी पतली पतली, फैमिली डिसइंटीग्रेशन मतलब आप मान लो फैमिली से अलग होके ही आप सिर्फ मेल मेल पर्सन यहाँ रहने आए हैं कि काम करना है तो बस हम मेल पर्सन जो है वो यहाँ पे रहने आए हैं, बाकी फैमिली पूरी नहीं आई है साथ में। फिजिकल और मेंटल इलनेस यहाँ पे देखने को मिलती है क्योंकि इतना कंजस्टेड एरिया में रह रहे हो, नैरो स्ट्रीट है, ये सब चीजें हैं, तो थोड़ा सा हेल्थ का यहाँ पे प्रॉब्लम रहता है, हेल्थ उतनी फैसिलिटीज प्रॉपर नहीं होती। This is what Burgess observed in the city of America. America में जो उन्होंने ऑब्जर्व करा वो उन्होंने इस बेसिस पर अपने मॉडल में एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। अब आप ये मत करो कि अपनी कंट्री से सब कुछ लिंक करने की कोशिश करो तो आपकी कंट्री में सब कुछ हंड्रेड परसेंट फिट नहीं बैठेगा, आपके स्टेट आपके एरिया में सब कुछ फिट नहीं बैठेगा ये चीजें, right. Third is lower working class residence. Lower working class residence की बात करें तो यहाँ पे इंडस्ट्रियल वर्कर आते हैं जो कि desire to live within the easy access of their work, कि भाई जिस एरिया में हम काम करते हैं वहां तक पहुंचना हमारे लिए आसान हो, हम इजीली अपने काम तक पहुंच पाए, आसपास का एरिया हो, ठीक है। They are located near the major zone of employment में वही अपने काम के आसपास के एरिया में they will prefer to live. Some older residential building हमें यहाँ पे भी देखने को मिलती है, मतलब पुरानी चली आ रही बिल्डिंग है लेकिन रेजिडेंशियल होती है, people are living at that place. फिर आता है residential zone, again residential area है, हाई क्लास अपार्टमेंट होते हैं। हाई क्लास अपार्टमेंट मीन्स क्या, मल्टीपल रूम होंगे, बाहर खुली जगह होगी जहाँ पे आप गार्डनिंग कर सकते हो, पार्किंग फैसिलिटी होगी, transportation will be up to the mark here, communication facility better होगी। So this is the place. Residence के लिए क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है आपके रेजिडेंस को कन्वीनियंट बनाने के लिए, सही बनाने के लिए जो जो चीजें इंपॉर्टेंट है that all will be present in this zone. The last zone is commuter zone. Commuter zone में वो पर्सन रहते हैं जिनको डेली, जो डेली क्या कर रहे हैं, एक एरिया से अपने वर्किंग जोन तक कम्यूट कर रहे हैं, ट्रैवल करके जा रहे हैं। अब ये एरिया जो होता है ये सब अर्बन एरिया होता है, ठीक है। सब अर्बन मतलब ऐसे कोई प्रॉपर लाइनिंग नहीं है कि यहाँ से गांव शुरू हो गया, यहाँ से शहर हो गया, but this is a kind of sub urban area which is nearby situated to villages के आसपास होता है। <coughs> सॉरी, यहाँ से लोग रेगुलरली अपने काम के लिए ट्रैवल करके जाएंगे एक प्लेस तक। अब बड़े-बड़े एरिया होते हैं, वाइडली ओपन, ओपन अप स्पेसेस होते हैं और डेंसिटी भी ज़्यादा होती है क्योंकि बड़े-बड़े घर हैं तो एक, एक जगह पे रहने वाले लोगों की जो संख्या होती है वो कंपैरेटिवली कम होती है। वही इंक्लोज्ड एरिया में होगा तो लोग ज़्यादा होंगे, कंजेशन ज़्यादा होगा, डेंसिटी ज़्यादा होगी। तो these are the five zones that is explained by the Burgess, E W Burgess in his concentric zone model. क्या है, किस पे बेस है, किस कंसेप्ट पे बेस है, क्या पांच मॉडल्स हैं, ये हमने देखे। प्लस अगर आ जाता है मॉडल तो आप साथ में इसकी कुछ कमियां, जो ड्रॉबैक्स हैं इसमें, वो भी मेंशन करके चलोगे।
So what is the drawbacks, what is the proper limitation of this particular model? सबसे पहली बात तो कि ये जो स्टडी थी वो बर्गस ने अमेरिका की सिटी में करी थी, मेनली शिकागो, बट अमेरिका में करी थी। तो अमेरिका में तो दिस वाज ग्रेट, मतलब अमेरिका में तो ये चीज़ें फुलफिल बैठ रही थी, कंसेप्ट समझ में आ रहा था, मॉडल बेस्ड स्टडी क्लियर हो रही थी, लेकिन अमेरिका से बाहर तो ये प्रॉपर वर्क ही नहीं कर रहा था, it is not properly suitable. तो बेस्ड ऑन यूएस, लेकिन ये बाहर की तरफ आउटसाइड एप्लीकेबल नहीं हो रहा था। अब जैसे जैसे ट्रांसपोर्टेशन बढ़ा, टेक्नोलॉजी बढ़ी, व्हीकल्स आई, मेट्रो आई, रेल्स आई, ये सब अलग अलग चीज़ें आ रही हैं ना, लोगों के लिए ट्रांसपोर्टेशन आसान हो गया। तो अब ये ज़रूरी थोड़ी है कि लोग बिल्कुल काम जहाँ कर रहे हैं बिल्कुल वहीं पास में रहना चाहेंगे। अब जहाँ लोगों को अफोर्डेबल चीज़ें मिलेंगी, शांति मिलेगा, सुकून मिलेगा, रहने का एक अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा, पोल्यूशन कम मिलेगा, people will prefer to live there, लोग वहाँ रहना ज़्यादा पसंद करेंगे, राइट। चाहे उन्हें ट्रैवल करके जाना पड़ रहा हो, क्योंकि ट्रैवलिंग के लिए अब उनके पास कन्वीनियंट चीज़ें आ गई हैं। वी हैव मेट्रो, तो हम दूर दूर तक जॉब भी हम लोग रिटे मतलब एक्सेप्ट कर लेते हैं, क्योंकि हम कन्वीनियंटली ट्रैवल कर पाएंगे, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी हमें ट्रैवलिंग में, ठीक है। तो दिस इज द थिंग कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी और ट्रांसपोर्टेशन एडवांस हो रहा था तो चीज़ें बदल रही थी। पैटर्न जो था ये मॉडल स्टडी के बेसिस पे जो आप बताना चाह रहे हो, ये चीज़ें दैट कीप्स ऑन चेंजिंग, ठीक है। तो इस मॉडल की जो रिलेवेंस थी वो कम होती दिखाई दे रही थी। प्लस कोई आप कह रहे हो कि यहाँ से यहाँ तक ये मॉडल, फिर ये स्टार्ट हो जाएगा, फिर ये, तो कोई डिमार्केशन तो है नहीं, कोई प्रॉपर लाइन तो है नहीं, कोई प्रॉपर बॉर्डर तो बना नहीं रखा। तो समटाइम ओवरलैपिंग भी हो जाती है कि ये मॉडल इसमें भी आ रहा है, ये ये एरिया इस मॉडल में, इस पर्टिकुलर जोन में भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, तो ओवरलैपिंग में हैपन, क्योंकि कोई डिमार्केशन नहीं है, कोई क्लैरिटी नहीं है कि कहाँ से कहाँ तक चीजें डिवाइडेड है। So this is the problem. Plus यहाँ पे पॉलिटिकल फोर्सेस, जो भी रूल्स होते हैं, गवर्नमेंट कुछ रूल्स लगाती है कि these people can not stay here, या ये रहने के प्रोटोकॉल्स है, व्हाटएवर। तो जो भी पॉलिटिकल फोर्सेस होते हैं, रूल्स रेगुलेशन होते हैं, ये मॉडल जो है ये उनकी बातें नहीं कर रहा, ये अपने कन्वीनियंट लोगों के रहने के अकॉर्डिंग मॉडल और उनकी इकोनॉमिक स्टेटस को लेके बात कर रहा है। ये पॉलिटिकल फोर्सेस को क्या करके चल रहा है, इंक्लूड नहीं करके चल रहा है, it is excluding the political forces. Rest plus ये uh, ऐसे एरिया के लिए फुलफिल नहीं होता जहां पे सीबीडी एक्सेस ज्यादा है। सीबीडी के बेसिस पे कैसे देखोगे, अब सीबीडी ही चार है मेरी पर्टिकुलर एरिया में, तो कैसे हम ऑब्जर्व करेंगे ये सीबीडी इससे यहाँ जाके ये एरिया आ रहा है, रेजिडेंशियल आ रहा है और ये सब आ रहा है, तो it becomes difficult. So that's why India में इट बिकम डिफिकल्ट कि हम इस मॉडल को फॉलो करें। तो ये मॉडल इंडिया जैसी कंट्री जहाँ पे ज़्यादा सीबीडी होते हैं वहाँ पे नहीं फुलफिल होता है, वहाँ के लिए डिफरेंट स्टडी बाद में और मल्टी जोनल और इस तरीके की स्टडी की गई थी। तो that is okay for India, but the model like this concentric zone model is not suitable for our country India. So is it okay? हमने CONCENTRIC ZONE MODEL डिटेल में कर लिया, 20 नंबर का आता है तो बहुत अच्छे से हमने काफी कंटेंट देख लिया है। मीनिंग कंसेप्ट किसने स्टार्ट किया, कहाँ स्टार्ट किया, कैसे यूज किया, किस पे बेस है, डिफरेंट मॉडल क्या कहते हैं, प्लस इसमें क्या कमियां है। We have talked about all these thing in detail. Just अभी आफ्टर द वीडियो अपलोड होते ही तुरंत मैं आपको उसके नोट्स जो है वो टेलीग्राम पे शेयर कर रही हूँ, so that you can read and learn this concept and present it well in your examination. So that's all for this video. Thank you for watching.